नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। पूरा उत्तर भारत शीतलहर, कोहरे और कड़ाके की ठंड से ठिठुर रहा है। यूपी, दिल्ली जैसे राज्यों में पहाड़ जैसी ठंड पड़ रही है। रविवार को तो Delhi-NCR में तापमान तीन डिग्री तक पहुंच गया। मौसम विभाग ने अगले चार से पाँच दिनों तक उत्तर भारत में सुबह के समय घना कोहरा छाया रहने का अलर्ट जारी किया है। इसके अलावा उत्तर पश्चिम भारत में अगले तीन दिनों के दौरान शीतलहर से गंभीर शीतलहर की संभावना जताई गई है। राहत की बात थोड़ी सी ये है कि दो दिनों बाद उत्तर भारत में न्यूनतम तापमान थोड़ा बढ़ सकता है, जिससे कड़ाके की ठंड से लोगों को थोड़ी राहत मिलेगी। बात करें यदि पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, उत्तर प्रदेश की, तो इन दिनों न्यूनतम तापमान तीन से सात डिग्री सेल्सियस के बीच रिकॉर्ड किया जा रहा है। वहीं दक्षिण राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड में ये आठ से दस डिग्री सेल्सियस के बीच चल रहा है। राजधानी दिल्ली में तो बहुत ज़्यादा सर्दी है और तापमान तीन तक ऑलमोस्ट रह रहा है। संभावना जताई जा रही है कि पश्चिमी हिमालयी इलाकों में 16 जनवरी से वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आने वाला है। जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश में 16 और 17 जनवरी, उत्तराखंड में 17 जनवरी को हल्की बारिश और बर्फबारी हो सकती है। बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, सिक्किम और नॉर्थ ईस्ट इंडिया में 16 से 18 जनवरी के दौरान हल्की बारिश की संभावना है। अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम में 17 जनवरी को ओले गिरने की चेतावनी जारी की गई है। सर्दी के साथ सबसे बड़ी समस्या कोहरा है। इसको लेकर के मौसम विभाग ने कहा है कि पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, चंडीगढ़ और उत्तर प्रदेश में 16 जनवरी की सुबह तक बहुत घना कोहरा छाया रहेगा। जम्मू संभाग, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड में 16 जनवरी तक घने कोहरे के छाए रहने की संभावना है। उत्तरी राजस्थान में 18 जनवरी तक, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, झारखंड, ओडिशा, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा में 15 जनवरी तक कोहरे का अलर्ट है। खास बात यह कि इस दौरान शीतलहर भी चलेगी। यूपी में 15 जनवरी तक, वहीं कुछ जगहों पे 16 जनवरी को भी शीतलहर चलने का अलर्ट है। मध्य भारत में आगामी पाँच दिनों तक न्यूनतम तापमान में कोई बदलाव नहीं आने वाला है। वहीं उत्तर पश्चिम भारत में अगले दो दिनों तक भीषण ठंड से राहत मिलती हुई सी नहीं दिख रही है। बात करें महाराष्ट्र गुजरात की, तो अगले दो दिनों में न्यूनतम तापमान दो से तीन डिग्री सेल्सियस की कमी आ सकती है। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.